हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टो फर यूट्यूब चैनल, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि क्या होता है गूगल मर्चेंट और यह क्यों जरूरी है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को, तो गूगल मर्चेंट सेंटर का मतलब क्या ह है गूगल मर्चेंट सेंटर हमें क्यों important है, हम जब भी Google पे कोई भी product search करते हैं, माल लीजी हम यहां पे कोई भी mobile search करते हैं, तो आप यहां देख सकते हैं, यहां पर हमारे पास different companies की, mobile की price ranges, products show हो रहे हैं, यहां ads में, तो यह किसकी show हो रहे हैं, यह होते हैं, गूगल मर् Kardashian Center पर account बनाना होता है जिसके तरू आप अपने जो भी आपका product है उसके advertisement कर सकते हैं आप paid advertisement और unpaid advertisement अप्लाई कर सकते हैं जीसे कि आपको यहां पे जो advertisement दिखरी है ये paid advertisements हैं ॉर आपके पास ये shopping का tag open हो जाता है जिसमें आपको ये साई चीजे दिखती हैं, ये जो उपर की साइड आपको advertisements दिख रही हैं, ये पेड advertisements हैं और ये जो नीचे आपको दिख़ए हैं ये unpaid advertisements हैं, तो ये आप कैसे apply कर सकते हैं, तो चलिए मैं आपको बताती हूं कि आपके ऐसे merchant center के लिए apply कर सकते हैं तो उसके लिए आपके पास सबसे important चीज आपके पास आपका Google account होना चाहिए जिसके थुरू आप Google merchant पे अपना account create करेंगे तो आपको Google account आपका बना हुआ है उसके बाद आपको Google के search console में search करना है Google merchant center जैसी आप Google merchant center पे click करेंगे आपके पास यह वाला prompt open हो करायागा इसमें आपको get started भी click करना है और फिर आपको अपने account को create करना start करना है आपको यहाँ पे अपने business का नाम देना है जो भी आपका business है उसका नाम यहाँ पे आप डालेंगे जैसे कि मैं यहाँ पे डाल रही है अपने business का नाम उसके बाद आपको business country डालनी है जो भी आपकी country है मेरी इंडिया है तो मैं इंडिया अपलाई करती हूँ उसके बाद आपको time zone भी according to set हो जाएगा जैसे यहाँ इंडिया standard में time zone set हो गया है उसके बाद आपको क्या करना है आपको यह बताना है कि आप जो भी जिस भी product के लिए आप जिस भी business के लिए आप अपना merchant account set कर रहे है उसके लिए customer आपको कहां check out करेंगे आप website, local store, चाहे तो दोनों इन दोनों को भी आप select कर सकते हैं तो मैं अभी website के उपर click कर रही हूं आप इसको further बाद में भी changes इसमें कर सकते हैं ओके दैन उसके बाद आपको दैन उसके बाद आपको क्या करना है आपको यह apply करना है कि Shopify पे आपकी account होगा या फिर PayPal पे या फिर आप इसको भी changes कर सकते हैं मैंने यहाँ पे PayPal select किया है दैन उसके बाद आपसे पूछ रहा है कि आपको merchant center में emails जो भी आपकी merchant center से regarding mails होगी वो आपको क्या क्या देंगी तो invitation to test new features means जो भी नए features आएंगे उसके लिए आपके पास invitations आएंगी यह अपने आप automatically इसने टिक कर रखा है और मुझे यहाँ पे back practice के लिए tips भी चाहिए तो मैं इसके लिए भी इसको select कर लोगे उसके बाद आप Google merchant center की term and services को read करना चाहते हैं इसको read कर सकते हैं यहाँ से और इसको I have agreed पे click करके देन आगे करके आपको यहाँ पे create account पे click करना है जैसे आप further proceed करेंगे आपका merchant center पे account बन जाएगा उसके बाद आपको उसमें अपनी साई details फिल करनी है तो details फिल करने के लिए आपको क्या करना है आपको यहाँ पे finish your remaining steps पे जाना है continue करना है then इसमें आपको अपने business की details डाल लिए तो यहाँ पे आप अपना business का address डालेंगे आप यहाँ पे अपने business की details डालेंगे city इसके बाद state pin code then इसके बाद आपको verification purpose के लिए अपना phone number यहाँ पे डालना होगा तो यहाँ पे अपना phone number डालेंगे save पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे verify number करने के लिए आप verify number करेंगे तो आपके पास यह prompt खुल के आएगा कि आपको text message चाहिए यह voice call चाहिए तो आप text message voice call according to you आप select कर सकते हैं code डालने के बाद finish करना है तो आप देख सकते हैं हमारा जो phone number है वो verified हो चुका है और हमारी जो business की information है वो add हो चुकी है then उसके बाद आप continue करेंगे अब इसमें आपको अपनी verify अपनी जो आपका website है उसे claim करना है तो यहाँ पे आप अपनी website का address डालेंगे आपको website का address पूरा डालना है जैसे यहाँ पे https के साथ डालना है उसके बाद आपको continue पे क्लिक करना है जैसी आप continue पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ दिख रहा है मेरा claim successfully हो चुका है website add हो चुकी है मेरी आप इस तरीके से easily अपनी website को इसमें claim कर सकते हैं मेरी website automatically claimed हो चुकी है क्यूंकि मैंने अपनी website पे analytics को add कर रखा है और भी भहुत सारे मैंने tags use कर रखे हैं इस वज़े से automatically मेरी website को claim कर लिया है अगर आपको automatically claim नहीं करता है तो आपको कुछ नहीं करना है आपको यहाँ से अपनी जो जो भी आपकी ID है उसको लेकर अपनी website के head tag में head के अंदर meta tag के अंदर उसे submit करना होगा और then आप यहाँ पे continue करेंगे तो आ easily verified हो जाएगी ओके गाईज अगर आपको merchant center में login करने या add-on अपने account को add-on करने में कोई दिक्कत होती है तो आप comment section में query raise कर सकते हैं और अगर आपको video पसंद आयो तो please like share करें और हमारे channel को subscribe करना ना भूले Thank you for watching